शोभा साड़ी एनेक्स, ऐसी साड़ी के पहनते ही और शोभा बढ़ जाए। और डिजाइन डिजाइन और कलर के साड़ी, किड्स वेयर, हर नए डिजाइन के कपड़े रीजनेबल रेट में ले जाइए, खूबसूरत लग रही हैं आप। Mohammad Yasin home appliances, wholesale and retail shop. माँ complex, opposite CMC complex, Harihar road, Raichur. आदाब नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं उस्मानिया मार्केट और ज़हराबाद में जो ईरन्ना साहब का जो सर्कल है, वहाँ पर जो तरकारी यानी सब्जियाँ बेची जा रही हैं उसको लेकर तकरीबन चार पाँच महीने से एक रशाकशी चल रही है और ख़ासकर आम अवाम में ये भी कहा जा रहा है कि ये एक सियासत है, इनके पीछे एक बड़ी लॉबी है, बड़े पॉलिटिकल लोग हैं। क्या ये वाकई में वहाँ के जो काउंसलर है RavijAldar अपनी मनमानी कर रहे हैं या उस्मानिया मार्केट के जो महावीर है या वो अपनी ही बात चलाने के लिए ऐसा कर रहे हैं? ये अवाम हमेशा यही समझ रही है कि ये दोनों के आपस के झगड़े में लोगों को तकलीफ़ हो रही है। आइए ये असल में बात क्या है, मैं वहाँ के नुमाइंदा काउंसलर RavijAldar से ही आपको बात कराता हूँ। A1 TV में आपका इस्तकबाल।
सब रायचूर लोगों को, रायचूर के आवाम को सलाम अलैकुम बोलते हुए आज के दिन बहुत दिनों के बाद फिर मैं A1 TV पे आया हूँ। बादशाह साहब, एक मौका मैं आपको पूछ रहा हूँ, एक बार आके देख के जाओ बोलने के बाद आपको मालूम हो जाएगा तीन कंदिल सर्कल पर कौन सियासत कर रहे, कौन रैतों बेच रहे, कौन एस जहीराबाद सर्कल को आने के बाद जहाँ पर आप बोले सियासत के बारे में बोले, हम सियासत कभी आम आदमी पर नहीं लड़ते, नहीं करते, बस एक इंसानियत के नाते एक इंसान को साथ देना चाह रहे हैं हम।
ज़हराबाद सर्कल को आओ बोल। नहीं, मैं सियासत इसलिए बोला, महावीर तो जो है वो वहाँ मार्केट के वो प्रेसिडेंट है, वो वहाँ के जो लोग ज़माने से वहाँ पर रोज़ी रोटी करके खा रहे हैं, ख़ासकर बल्दिया को, म्यूनसिपाल्टी को टैक्स बन रहे हैं, वो उनकी प्रोटेक्शन कर रहे हैं। यहाँ पर बैठने से वो लोगों को तकलीफ़ हो रही है, उसी पर वो आवाज़ उठा रहे।
मैं यही क्लियर करना चाह रहा हूँ। मैं एक बात, साढ़े तीन साल हो रहे हैं अभी कोरोना की वजह से जो चंद पॉइंट जो फिक्स करे थे वेंकटेश नाया, वेंकटेश कुमार साहब ने, डीसी साहब, उसी तरीके से हमारा ईराना सर्कल में भी एक पॉइंट था। वहाँ पर कंटिन्यू जब से लेके अब तक पब्लिक के लिए जो हेल्प हो रहा था, आम पब्लिक वार्ड नंबर तीन, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, ट्वेंटी वन, कम से कम आठ से नौ वार्डों लोग आके वहाँ पर तरकारी ले जाने वाले हैं। इसके वजह से वो सब अच्छा सेटल हो गए थे लोग। कम से कम हमारे केड़े गांव यानी विलेजेस, रायचूर रूरल में नहीं अर्बन में जो आते विलेजेस, फोर्टीन विलेजेस में मलियाबाद, ओल्ड मलियाबाद, न्यू मलियाबाद, बिजनगेरा, सिद्धरामपुर, राजलबंडा और हमारा देवनपल्ली, बिजनगेरा, बायदोड्डी, कुरदोड्डी, ये जो यहाँ पर जो रहता है, जो सब्जियां बेचते हैं, वहाँ पर से आके रोज का रोटी कमाते हैं वो लोग। रोज सुबह में चार बजे से लेकर नौ बजे तक, क्योंकि हम जो जनरल बॉडी मीटिंग में यूनानिमसली एजेंडा पास हो गया, प्रोसीडिंग्स आया, उसके हिसाब से हम टेंडर प्रोसेस भी किया है। टेंडर प्रोसेस में जो तीन जने के पार्टिसिपेट करे थे, हराज करे, हराज होने के बाद शंकर रेड्डी गौड़ा बोल के उनको ऑक्शन में साढ़े नौ लाख में टेंडर हो गया।
यानी जिस तरह से उस्मानिया मार्केट का टेंडर और ऑक्शन होता है वहाँ भी उस तरह से करें,
ये वही हिसाब से हम जो रेजोल्यूशन जो पास करते चार कोने में, उधर चंद्रबंडा रोड ಒಂದೇ, इधर निजलिंगप्पा कॉलोनी ಒಂದೇ, I D C M T ಒಂದೇ, ERANNA CIRCLE ಒಂದೇ, ये जो सर्कल में जो रखना बोल के सोचे थे, ये सर्कल्स लेते हुए और उस्मानिया मार्केट में बाहर जो बैठते रहता उनको कलेक्शन करने के लिए टेंडर प्रोसेस किया है। वो tender process as per municipal act 1964 के हिसाब से कंपलसरी वो किया गया है। और उसके ताल्लुकात में शंकर रेड्डी जो प्राइस लिस्ट जो है, अप्रूव्ड प्राइस लिस्ट जो म्यूनसिपैलिटी में जो किया है दो रुपये,
यानी उनको टेंडर अलॉट हो।
यस, शंकर रेड्डी टेंडर अलॉट हो गया। लेकिन 20 साल पहले हमारे ERANNA साहब जो पापड़ी साहब जो पहले थे टेंडर ऑक्शन कर रहे थे, जब दो रुपये था एक टोकरे को, वही हिसाब से हम फिर ज़्यादा नहीं करना चाह रहे, हम रैतों को हेल्प होना बोल के वही रेट अब फिक्स करें। आफ्टर फिफ्टीन ट्वेंटी ईयर्स, चौदह चौदह अठारह साल से वही रेट फिर दो रुपए के हिसाब से हम टोकरे को डालें, वही हिसाब से उन रिसिप्ट बाज़ाब्ता चिट्ठी दे के वसूली कर रहे हैं वो लोग। कोई RAVIJALDAR के पॉकेट में नहीं आ रहा है पैसा, वो RAVIJALDAR को नहीं आ रहा। हालांकि वो गुत्तेदार साढ़े नौ लाख जो टेंडर में जो ऑक्शन में लेके already advance well in advance municipal treasury को बना है डीडी के,
मगर दूसरे वहाँ के तीन चार वार्ड लगते उसके बावजूद तुम्हारे किसमें पर्सनल इंटरेस्ट?
क्योंकि मेरे वार्ड वाले कम से कम सिक्सटी टू एटी मेंबर्स वहाँ जो रोज का रोटी खा रहे हैं, वो लोगों को हेल्प हो रहा बोल के हम उसको साथ दें। उसके अलावा वार्ड नंबर ट्वेल्व में भी कर रहे हैं, वार्ड नंबर थर्टीन में भी, वार्ड नंबर फोर्टीन वाले भी है, हाजी हमारे साथ में है, साजिद समीर वार्ड नंबर फिफ्टीन है, हरीश नाड़गौड़ा वार्ड नंबर सेवेंटी सिक्सटीन है। ऐसा ये मेन हमारे चार वार्डों से मेजर पब्लिक को जो हेल्प हो रहा है, हमारे वार्डों से जो रोज का दिन सब्जियां होते तरकारी जो बेच रहे हैं, उससे सब जने को ये वार्ड आठ से नौ वार्ड वो लोग आके लेके जाते हैं, बहुत हेल्पफुल है वो।
मगर साहब वो तो वहाँ पर एक लबे सड़क पर है, मेन रोड पर, वहाँ पर लोगों को सुबह सुबह स्कूल वगैरह जाना रहता, उससे ट्रैफिक तो जाम होगा ना।
नहीं, इससे कम से कम साढ़े तीन साल से जो हुआ है, चालू हुआ है उधर ERANNA CIRCLE पे, ERANNA साहब सर्कल पे जो चालू हुआ है इस तरकारी मार्केट को, आज तक एज ऑन रिकॉर्ड आज तक कोई traffic inspector traffic police station में होने दो, सदर बाजार पुलिस स्टेशन में होने दो, नेताजी नगर पुलिस स्टेशन में कोई भी राइटिंग में कोई कंप्लेंट नहीं है वहाँ पर। आज तक ऐसा एक एक्सीडेंट हुआ बोल के एक भी रिकॉर्ड में नहीं है। आज तक लफड़ा हुआ वो भी रिकॉर्ड में नहीं है एज ऑन टुडे। तो मैं इतना ही बोलना चाह रहा हूँ, ये डिसेंट्रलाइज
यानी तुम्हारे एरिया के लोग हैं बोल को आपको पर्सनल इंटरेस्ट है या इसमें कोई सियासत है?
नहीं, ये सियासत नहीं, रोज का रोटी के लिए। और उसके अलावा चौदह विलेजेस जो हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी में, रायचूर कॉन्स्टिट्यूंसी में वहाँ के रैता जो प्योर ले आते हैं उसके लिए आप एक बार एक नज़र डालने के लिए आप अर्ली मॉर्निंग चार बजे से लेके नौ बजे तक जो हम जो टाइम स्टिपुलेटेड टाइम जो दिया है वो लोगों को, नौ बजे के बाद दस के ऊपर कोई भी एक आदमी उधर नहीं रहेंगे, क्लीन कर रहे हैं। उनको लेबर सेटेड कर लिए, इसमें कॉन्ट्रैक्टर वेंडर्स जो ने मिलके सेटेड करके क्लीन कर रहे हैं और उसके म्यूनसिपालिटी वाले भी साथ दिया रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में हम लोग साथ दिया था साढ़े तीन साल।
अच्छा, शंकर रेड्डी साहब उसका टेंडर लिए, म्यूनसिपाल्टी जब आपको सपोर्ट है, जैसा उस्मानिया में बाज़ाब्ता टैक्स बनते आप भी बन रहे, तो फिर परसों बंद क्यों हुआ?
फिर एकाएक साढ़े तीन साल के बाद एकाएक रात ट्वेंटी फोर आवर्स का नोटिस दिया हमारा कॉन्ट्रैक्टर साहब, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स में खाली करना तुम बोले, वो कैसे खाली कर सकते हैं? एकाएक बंदोबस्त, इतना बंदोबस्त करे, तीन कंदिल पे बंद करे, शेषमहल टैक्स सौ नंबर बीडी के पास बंद करे, उधर रेडियो स्टेशन पास बंद करे, इधर अशोक डिपो के पास बंद करे।
कौन दिए सब नोटिस कौन दिए?
ये डिस्ट्रिक्ट जिला अधिकारी D D C is a administrator.
जबकि Administration आपके साथ है।
नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन साथ है बोलते, ये का ये क्यों किया नहीं मालूम है डीसी साहब, वो उसमें क्या सियासत चला हमारे नहीं मालूम। लेकिन इतना सही है, पेटी बिजनेस जो बीदी व्यापार बोलते हैं हम, जो रहता कहीं भी बेच सकते हैं बोल के कानून है, सेंट्रल गवर्नमेंट कानून ही किया है, कहीं भी बेच सकते हैं, कहीं भी उनका उपजीवन कर ले सकते हैं पेटी बिजनेस। ये लोग क्या डब्बा नहीं रखे, ये लोग क्या वहाँ परमानेंट स्ट्रक्चर नहीं बनाए, इसके वजह से वहाँ पर सियासत ही नहीं है। प्योरली एक रैत आके कहीं भी बेच सकता है, वही हिसाब से रैतों जाके पिटिशन डाले से होते, आज हाई कोर्ट ने स्टे दिया है दो महीने, ट्वेंटी सिक्स सितंबर nineteen twenty twenty three जब तक दो महीने तक दिया है। उसके अंदर हम क्या क्या चाहे, नोटिस जो सर्व हुआ है, एसपी को सर्व हुआ है, डिप्टी कमिश्नर को नोटिस सर्व हुआ है, म्यूनसिपल कमिश्नर को सर्व हुआ है, वो क्या करते हैं क्या नहीं उनको उन्हें जान। लेकिन हम जो प्रोटेक्ट कर रहे हैं, हमारे रैताओं को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, हमारे जो वार्ड में बच्चे में जो का रोज का रोटी जो चल रहा है उनके लिए हम आधी रात को हेल्प करना चाह रहे हैं बस।
नहीं, अगर वैसा हुआ तो रोड तमाम लोग वहाँ से वहाँ तक, नवीन हॉस्पिटल से जहीराबाद सर्कल से यहाँ तक अशोक डिपो तक अगर बैठ गए तो वाकई में लोगों को तकलीफ तो होंगी ना ट्रैफिक।
इसलिए मैं बोलना चाह रहा हूँ आपको, एक्सेप्ट सुषमा सर्कल छोड़ के अशोक डिपो तक तो नहीं जा रहे वो लोग, बीआरबी सर्कल तक नहीं जा रहे, लेकिन जो जा रहे आ रहे बैठ रहे वो आप हकीकत में अगर आप जाके अर्ली मॉर्निंग जाके देखे तो अब हम स्ट्रिक्ट बोलिए इस पर, क्योंकि आपका रोज का रोटी है, तुम सही सलामत कर लेके जाओ बोल के बोलने के बाद सुबह देखो सब नौ बजे को क्लियर कर देते वो लोग, साढ़े नौ तक कंप्लीट क्लीन करके रख देते वो लोग, क्योंकि सुबह में अज़ा होता है, अज़ा होने के बाद पाँच साढ़े पाँच तक नमाज हो जाता है, जब तक हमारे रायता नहीं आए रहते, तुम्हारा नमाज होने के बाद चले जाते हैं लोग, उसके बाद हमारे रायता आते हैं बैठते हैं, उसके वजह से मस्जिद को कोई तकलीफ नहीं होता है, लोग जो नमाज को होते हैं किसी को ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होता है।
सुबह कितने बजे तक?
और ट्रैफिक साढ़े नौ के बाद नौ साढ़े नौ दस के बाद इस क्लास कॉलेज our start होता है, स्कूल आवर स्टार्ट हो, इसलिए कौन सा एक ऑटो रिक्शा भी एक्सीडेंट नहीं हुआ वहाँ पर, कौन सा एक साइकिल मोटर पे आके बच्चे किसी का भी एक्सीडेंट नहीं हुआ वहाँ पर स्कूल के बच्चे। इसके वजह मैं क्या बोल रहा हूँ, ये जो है
अच्छा सर, परसों मार्केट में आपको मौका दिए थे उतने लोगों को बैठने, फिर उसके बाद वो लोगों को तो बैठने मार्केट वाले खुद दे रहे थे ना।
नहीं सर, वहाँ पर चंद वीडियोस भी आए आप लोगों को, आप लोग देख सकते हैं। वहाँ पर एज पर म्युनिसिपल कमिश्नर के ऑर्डर के हिसाब से जो लेके गए, एक दिन ले जाके वहाँ रखा है। रखने के बाद ये लोग बहुत गंदी था वहाँ पर, गलीज था, वो सब क्लीन करके सेटअप करे, box seven by eight seven by eight क्या कि बॉक्स टाइप बने, वहाँ बिठाए। वहाँ बिठाने के जो दुकान जो ऑलरेडी अलॉट हुए सो महावीर और उस्मानिया मार्केट वाले को, वो लोगों को फिर बाहर रोड पे बिठा रहे, वो रोड पे बिठा रहे, हमारे लोग उनके लोग मिलके जरा घर्षण हो गया है, वो गलाटा हो गया। वो अवॉइड करने बोल के हम कमिश्नर को बोले, पुलिस को भी पूछे थे, लेकिन दो तीन बार झगड़ा होने का बच गया। उसलिए हम क्या बोलते हैं, अगर वहाँ पर हम इससे ज़्यादा खुशी क्या होंगे, हम सही बोल रहे हो तो हम जिला अधिकारी को, डीसी को हम thanks बोलेंगे। क्यों बोले तो एक रोड पे बैठे वाले को जाके एक दुकान करके देते हुए उससे ज़्यादा खुशी हमसे क्या हो सकता है। लेकिन वहाँ जो पर अंदर के बाहर आके बाहर वाले को जो टुकराने का जो वो लोग कोशिश किया है वो गलत हो रहा था, उसलिए स्टे मिला। फिर एज it is वो जा रहे साढ़े नौ बजे तक, नौ से साढ़े नौ तक क्लियर कर रहे। उसलिए हम ऑप्शन और एक भी दिया है डीसी साहब को, हम पर्सनली मिल के बात किया है, स्टे कापी देते इस टाइम। एक ऑप्शन है अननेसेसरी एनक्रोचमेंट जो आम तालाब में हो रहा है, वहाँ पर जगह जगह बताए तो वहाँ से शिफ्ट करने के साथ बोल के हम वो भी एक सजेशन दे के आए, अपील भी किया है मैं डीसी साहब को, इंशाल्लाह वो इंस्पेक्शन करके मैं I will take care बोल के बोले आए, लुक आफ्टर बोले।
यानी अब दो महीने स्टे के ऊपर बैठे, इसके अंदर आप जो प्रोसेस है वो पूरा कर लेते या डीसी साहब कहीं और बताए तो उधर।
आज दो महीने स्टे के ऊपर बैठे हंड्रेड परसेंट। लेकिन उस्मानिया मार्केट तो नहीं नहीं जाते, क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज करने चाह रहे हैं हम। चार कोने में चार मार्केट बनना चाहिए, क्योंकि हर हर सिटीज़ में एक्सटेंशन जो होते हैं वहाँ पर लेना। एक बार एक ही साथ में हज़ार दो सौ तीन सौ चार सौ लोग आके वो खरीद करें तो कितना ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है। एक बार मॉर्निंग आप भी छः बजे सात बजे जाके देख सकते हो उस्मानिया मार्केट।
ठीक है, मैं तो कल ज़रूर देखूंगा। बावजूद उसके जब आप दोनों की रशाकशी क्यों साहब, वो कभी बोलते हैं आप इनकम टैक्स नहीं बंदे, आप बोलते हो उन्होंने इतने लाख भरना, पर्सनल क्यों आप?
कम से कम एक दो साल से वो बीस पच्चीस बार प्रेस मीट किया होगा महावीर एन महावीर साहब ने, अध्यक्ष उस्मानिया मार्केट, लेकिन मैं कभी नहीं किया है।
मगर वो अपनी मार्केट का, मार्केट के अध्यक्ष के नाते वो कोशिश,
नहीं, मार्केट के नाते कोशिश करें तो मार्केट हद तक रहना चाहिए, लेकिन मेरा पर्सनल इनकम टैक्स आईडी मैं 92 से एक मैं सिविल कॉन्ट्रैक्टर हूँ।
क्या मार्केट में आपके एरिया के लोग नहीं?
तो मार्केट में है शायद सब जने सब जने मिलते हैं, लेकिन जो ऑब्स्ट्रक्शन मेरे वार्ड के लोगों ना, दूसरे वार्ड के लोग जो जाके लाने के लिए जो ट्रैफिक प्रॉब्लम होता है, पार्किंग एक जगह करने का, एक जगह मिलने का, जाने का, लाने के लिए बहुत तकलीफ होता है लोगों को, आम पब्लिक।
यानी आप सिर्फ जहराबाद ईरन्ना सर्कल नहीं, रायचूर में और भी दो तीन जगह
और दो तीन जगह north east east south west चारों सिटीज़ में जो होता है डिसेंट्रलाइज होना चाहिए।
ऐसा बड़े सिटी है।
जहाँ भी पब्लिक, आम पब्लिक के लिए हेल्प होता है बोले तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इसको केयर टेकिंग करना चाहिए। हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन साथ देते हैं। अब जो हम रिक्वेस्ट किया है आम तालाब वहाँ राउंडली जो एनक्रोचमेंट हो रहा है
यानी आपको यकीन है डीसी साहब आपको कुछ ना कुछ रास्ता वहाँ के लोगों को दिखाएंगे?
हंड्रेड परसेंट हम फेथ है डीसी साहब के ऊपर, हमारे को फेथ है। इंशाअल्लाह उन्होंने ज़रूर हमारे साथ देंगे, यानी कि हमारे रैतों के साथ, वेंडर्स के साथ देते बोल के हम।
यानी आपकी महावीर की इसमें कोई पॉलिटिक्स या पर्सनल मैटर नहीं?
वो मेरे अपोजिशन में समझा ही नहीं मैं, वो हमारे एक भाई के नाते क्यों ऐसा ही वो टेंशन ले रहा, समझ में नहीं आ रहा। लेकिन इतना तो मैं कहना चाह रहा हूँ, एक नोटिस म्यूनसिपालिटी से कमिश्नर से महावीर अध्यक्ष के लिए गया है, उसमें साढ़े नौ लाख का पेंडिंग है, तुम्हारा जो टैक्स बनने का है पेंडिंग है, बनो इमीडिएट बोल के जो नोटिस दिया है, वो नोटिस के लिए परसों रिसेंटली उन्होंने रिप्लाई दिया है, तीन चार लाख पाँच लाख क्या कि नहीं बना बोल के, लेकिन नहीं बना बोलने के बाद वो बनना चाहिए। सरकारी का पैसा है वो, उसका खुद का पैसा नहीं। जब इन्होंने कलेक्शन जो करता है बोलने के बाद इमीडिएट वो करना चाहिए।
यानी रोज़ कलेक्शन होता क्या?
रोज का रोज कलेक्शन कर रहा है। वो प्रभु बोल के एक बच्चा है, उसका दोस्त है खास, जो प्रेस मीट में हमेशा बैठता है, उन्होंने कंपलसरी टैक्स कलेक्ट करता है।
यानी रोज़ कलेक्शन करने के बावजूद भी तीन चार लाख रुपए म्यूनसिपालिटी के बाकी है।
बाकी यस, तीन चार लाख कंपलसरी बाकी। मैं नहीं बोला, परसों मीटिंग में वो प्रेस मीट में उन्होंने खुद मान लिया है। तेरह लाख चौदह लाख नहीं है, चार पाँच लाख है। वो चार पाँच लाख जो है पैसा उसका नहीं हो, सरकारी का है, गवर्नमेंट का है, हम पब्लिक का टैक्स है लिए, सो हंड्रेड परसेंट कर बनना चाहिए। अगर नहीं बना हम कंपलसरी हमें भी क्रिमिनल केस करने चाह रहे हैं।
आप अपने एरिया के अब जो बैठे हैं लोग उनके भी टैक्स बंद रहे?
बाजाब्ता एक टोकरे के दो रुपए ले रहे हैं वो लोग, जो बैठते हैं, जो तरकारी बेचने के लिए जो आते हैं, बाजाब्ता रिसिप्ट दे रहे हैं दो रुपए का, दस रुपए का, चार रुपए का, तीन रुपए, बाइफरकेशन किया है ऑर्डर के हिसाब से, वो हिसाब से वसूली कर रहा है कॉन्ट्रैक्ट।
तो यानी अब आपकी नज़र पूरी डीसी साहब।
हंड्रेड परसेंट डिप्टी कमिश्नर साहब को अपील करेंगे, ये लोगों को जस्टिस मिलना चाहिए बोलता हूँ मैं। रोज का रोटी के लिए कंपलसरी जस्टिस देते बोल के हम उम्मीद है।
अगर बावजूद दो सालों में नहीं हुआ, दो महीने में अगर नहीं हुआ,
इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे, हमारे एमएलए को लेके जाएंगे, बैठेंगे, बात करेंगे, कोशिश तो करते हैं।
ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, जैसा कि रवि जलदार वहाँ के नुमाइंदा काउंसलर हैं, मैं भी इंशाअल्लाह ज़हीराबाद सर्कल पर जाकर वहाँ की आम आवाम से और जो रईत वहाँ के बैठते हैं रोज़ाना सुबह आकर ख़रीदो फ़रोख्त होता है, उन तमाम लोगों से बात करने की कोशिश करूँगा और ख़ासकर पब्लिक ओपिनियन और ख़ासकर मैं भी वहाँ से अक्सर गुज़रता हूँ, क्या ट्रैफिक से वाकई में लोगों को तकलीफ़ हो रही है या वो लोग नौ बजे बंद कर कर जा रहे हैं, ये तफसीली रिपोर्ट आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगा। मैं आपका मेज़बान एंकर इंडियन बादशाह ए वन टीवी उर्दू रायचूर से। एम्पायर और हमराज की क्या ख़ास बात है मासूम भाई?
यहाँ की सिलाई और कपड़ा ब्रांडेड, ब्रांडेड, ब्रांडेड।